इस दुनिया में खतरनाक चीजों की कमी नहीं है। कई लोगों को इन्हें देखना काफी अच्छा लगता है, तो कुछ लोग इसके बारे में जानकर ही हाई तौबा करने लगते हैं। खास कर जब बात किसी खतरनाक जगह पर घूमने की हो या फिर खतरनाक रास्तों से यात्रा करने की हो। कुछ लोगों को एडवेंचर करना अच्छा लगता है, तो बड़े शौक से इन जगहों पर जाते हैं। जबकि कई लोग नाम सुनते ही इनसे दूरी बना लेना पसंद करते हैं। आज हम आपको कुछ ऐसे ही खतरनाक रेलवे ट्रैक के बारे में बताने जा रहे हैं, जहां लोग जान हथेली पर रखकर यात्रा करते हैं। साल्टा पोलवेरिलो ट्रैक, अर्जेंटीना साल्टा को चिली पोलवेरिलो से जोरने वाला 217 किलोमिटर लंबा ये रेलवे मार्ग है। इस खतरनाक ट्रैक को बनाने में तकरीबन 27 साल लगे थे। आम पबलिक के लिए साल 1948 से इस रेलवे ट्रैक को चालू किया गया था। ये रेलवे ट्रैक 4200 की उचाई पर स्थित है। आपको बता दें कि इस ट्रैक के जरिये ट्रेने 29 पुलों और 21 सुरंगों को पार करती है। इस ट्रैक को काफी खतरनाक माना जाता है। मिनामी एसो मार्ग जापान में सबसे चुनौती पूर्ण रेल पट्रियों में आता है जो माउंट एसो के आसपास के क्षेत्र को पार करता है। साल 2016 में कुमामोटो में भूकम्प आने के बाद ट्रैक का एक हिस्सा क्षतिग्रस्थ हो गया था और तब से इस मार्ग का उप्योग बहुत कम हो गया है। आसपास ज्वाला मुखी की सक्रियता इस रेल प्रैक को विशेश रूप से खतरनाक बनाती है। चेन्नई से रामेश्वरम रूप विदेश ही नहीं भारत में एक ऐसा रेलवे ट्रैक है जहां दिल ठाम कर लोग यात्रा करते हैं। चेन्नई और रामेश्वरम को जोडने वाला चेन्नई से रामेश्वरम रूप दुनिया के सबसे खतरनाक और एडवेंचरस रेलवे ट्रैक में शामिल है। इस रूट का ट्रैक जिसे पवन ब्रिज कहते हैं हिंद महासागर के उपर बना हुआ है जो की 2.3 किलोमेटर लंबा है। इसका निर्मान 1914 में किया गया था। केप ताउन दक्षिन अफरीका का केप ताउन की भी गिंती खतरनाक रेल मार्ग होती है। इसके अलावा चोरी और हमले की वारदातों को लेकर भी यह चर्चा में रहता है। यहां की ट्रेन लाइन अक्सर चोरी और हमलों से पीडित रहती है, जिसका सीधा असर संचालन को सुचारू रूप से चलाने पर पड़ता है। परिणाम ये होता है कि अक्सर ट्रेनों कई ट्रेनों को कैंसल करना पड़ जाता है यह रेलवे ट्रैक समुद्रतल से करीब 9000 फुट की उचाई पर स्थित है इस ट्रैक का निर्मान कारिय 1872 में शुरू हुआ और 1905 में रेलवे ट्रैक बनकर तयार हुआ कहा जाता है कि इसके निर्मान के दौरान सैक्रो मजदूरों को अपनी जान से हाथ दोना पड़ा था इसे डेविल्स नोज यानि शैतान की नाक वाली ट्रेन भी कहा जाता है